हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 5 की worksheet No 64, जो कि 7 सितंबर 2021 की WORKSHEET है और आज का सब्जेक्ट है Mathematics. और बच्चों यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। तो पहला प्रश्न आज जो हम कल क, हल करने वाले हैं वो है चित्र पहेली। हमें करना क्या है, देखो यहाँ चित्र 1 है और यहाँ चित्र 2 है। हमें पहचानना है कि इन दोनों के बीच में क्या अंतर है। उस अंतर को ढूंढकर अपनी कॉपी में लिखना है और टीचर्स के साथ शेयर करना है। तो देखो पहला अंतर है कि यहाँ जो कार्टून बना हुआ है इसके यहाँ पे क्या है, सर्कल बने हुए हैं, जबकि यहाँ पे कोई सर्कल कुछ गोले नहीं बने हैं। दूसरा हम देखें तो ऊपर देखो यहाँ पे साइड साइड में कुछ भी नहीं है, जबकि यहाँ पे साइड साइड में कुछ बना हुआ है। 2 हो गया। तीसरा देखो यहाँ पे फूल अलग प्रकार का है, जबकि यहाँ पे अलग तरीके का है। 3 हो गया। चौथा पूंछ में देखो यहाँ पे कुछ 3 लाइन इधर और 3 लाइन इधर बनी हुई है, जबकि यहाँ पे ऐसा नहीं बना हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे 2 लाइन है, जबकि यहाँ पे इस तरीके से 3 लाइन बनी हुई है। तो ये सारे अंतर हैं जो आप अपनी कॉपी में लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न है दीपा की आमदनी। दीपा एक दिहाड़ी मजदूर है, यानी उसे महीने भर की तनख्वाह नहीं मिलती, उसे दिनों के हिसाब से मजदूरी मिलती है। दिहाड़ी मजदूर का मतलब होता है जिसको तनख्वाह हर एक दिन के हिसाब से मिलती है, यानी जितने दिन वो काम करेंगे उतने दिन की उन्हें तनख्वाह हर एक दिन मिल जाएगी। उसे एक दिन के लिए मिलते हैं 494 यानी 494 रुपये, और दीपा 494 में से रोज़ 65 रुपये अपनी बेटी की पढ़ाई के लिए गुल्लक में जमा करती है। तो दीपा की बेटी हिसाब लगा रही है कि उसकी मम्मी अगस्त के महीने में कितने रुपए जमा कर लेंगी। तो देखो हर एक दिन दीपा कितने रुपए जमा करती है, 65 रुपये, और अगस्त के महीने में कितने दिन होते हैं, 31 दिन होते हैं। तो अगर हम 65 को 31 से गुणा कर देते हैं तो हमें पता चल जाएगा कि कितने रुपए इकट्ठे हुए। तो गुणा करने करना यहाँ पे हम कैसे शुरू करेंगे, पहले हम लेंगे राइट हैंड साइड से, यहाँ से पहले 1 को 5 से गुणा करेंगे आ जाएगा 5, फिर 1 को 6 से गुणा करेंगे आ जाएगा 6, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, 3 को गुणा करेंगे पर उसको अगली लाइन में लिखेंगे। तो 1 के नीचे पहले तो हम यहाँ पे 0 अपने आप ही लगा देते हैं, फिर 3 को 5 से गुणा करेंगे आ जाएगा 15 का 5 यहाँ पे और 1 यहाँ पे। अब 3 को 6 से गुणा करेंगे आ जाएगा 18, जमा में 1 आ जाएगा 19। अब इनको हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे। 5 जमा में 0 आ जाएगा 5, 6 जमा में 5 आ जाएगा 11, तो 11 का 1 हासिल आ जाएगा 1, फिर 9 जमा में 1 आ जाएगा 10, 10 का 0 हासिल आ जाएगा 1, 1 जमा में 1 आ जाएगा 2। तो इस तरीके से हमने देखा कि दीपा ने अगस्त महीने में कुल मिलाकर दो हज़ार पंद्रह रुपये इकट्ठे कर लिए हैं अपनी बेटी की पढ़ाई के लिए, ठीक है। तो ये हमें सीखा कि हमने गुणा किसी भी संख्या को कैसे करना है। अब आगे देखो कि सामने डिब्बे में उसका तरीका दिखा दिखा दिया गया है, उसे पूरा कीजिए और पता लगाइए कि दीपा एक महीने में कुल कितने रुपए जमा कर लेगी। तो अभी हमने देखा था यहाँ पे कि दीपा ने कुल जमा किए थे दो हज़ार पंद्रह रुपये, ठीक है। अगला है कि गुल्लक में पैंसठ रुपये डालने के बाद दीपा के पास एक दिन के कितने रुपए बचेंगे। अब देखो दीपा को हर एक दिन कितने रुपए मिलते हैं, उसे मिलते हैं चार सौ चौरानवे रुपये और वो गुल्लक में कितने डालती है, पैंसठ रुपये। इसको हम घटा देंगे, हासिल लेंगे आ जाएगा चौदह, चौदह में से पाँच घटाएंगे बचेगा नौ। अब यहाँ बचा आठ, आठ में से छः घटाएंगे बचेगा दो और यहाँ बच जाएगा चार। यानी गुल्लक में डालने के बाद उसके पास बच जाते हैं four hundred and twenty nine rupees, यानी चार सौ उनतीस रुपये, ठीक है। अब देखते हैं हम इसका अगला प्रश्न। अब देखो यहाँ पे हमें चार सवाल दे रखे हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, और क्या रखा है इनको गुणा करके अपनी कॉपी में लिखिए कि आपने इसको कैसे हल किया है। तो चलिए हम शुरू करते हैं पहले प्रश्न से कि इसको हम किस तरीके से हल करेंगे, ठीक है। तो देखिए इसको हम गुणा करना शुरू करते हैं। दो को पाँच से गुणा करेंगे आ जाएगा दस, ज़ीरो और यहाँ पे एक। फिर दो को हम पाँच से गुणा करेंगे आ जाएगा दस जमा में एक, ग्यारह। अब जैसे ही पहली लाइन ख़त्म होगी तो हम पहले अंक के नीचे लगा देंगे ज़ीरो। इसके बाद चार को पाँच से गुणा करेंगे आ जाएगा बीस, जो कि हम ज़ीरो यहाँ लिखेंगे और दो यहाँ लगाएंगे। फिर से हम चार को पाँच से गुणा करेंगे आ जाएगा बीस जमा में दो आ जाएगा बाईस। तो इस तरीके इसको जोड़ेंगे ज़ीरो, एक, या आ जाएगा तीन और दो। तो पहले प्रश्न का जो उत्तर है वो आ जाएगा दो हज़ार तीन सौ दस। पहला हो गया। अब हम हल करते हैं दूसरा प्रश्न। पहले हमें नौ को छः से गुणा करना है तो नौ छः होता है चौवन। तो चौवन का चार हम यहाँ लिखेंगे और पाँच ऊपर लिखेंगे, ठीक है। इसके बाद हमें क्या करना है, अब नौ को हमें गुणा करना है सात से, तो नौ सते कितना होता है, होता है तिरसठ। जमा में ऊपर पाँच है तो पाँच इसमें जोड़ देंगे तो आ जाएगा अड़सठ, तो यहाँ पे सिक्सटी एट लिखेंगे। अब पहली वाली लाइन कंप्लीट हो गई। अब हम क्या करेंगे, चार के नीचे लगाएंगे ज़ीरो। अब दूसरी वाली यानी तीन से गुणा करेंगे, तीन गुणा में छः होता है अठारह, अठारह का फिर हम आठ तो यहाँ लिखेंगे जबकि एक ऊपर यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। अब तीन गुणा में सात होता है इक्कीस और जमा में एक आ जाएगा बाईस, तो बाईस को यहाँ लिखेंगे और इस नंबर्स को जोड़ देंगे, यह आ जाएगा चार, आठ आठ होता है सोलह का छः, हासिल आ जाएगा एक, छः जमा में दो होता है आठ, जमा में एक नौ और ये आ जाएगा दो। तो इस तरीके से हमने दूसरा प्रश्न भी हल कर लिया। अब हम देखते हैं तीसरा प्रश्न।
दो को तीन से गुणा करेंगे आ जाएगा छः, और दो को आठ से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो अठे होता है सोलह। अब जैसे ही पहली वाली लाइन कंप्लीट होगी हम यहाँ पे ज़ीरो लगाएंगे। फिर सात को तीन से गुणा करेंगे, सात यहाँ होता है इक्कीस, तो इक्कीस का एक यहाँ लिखेंगे और दो ऊपर लिखेंगे। और सात को जब आठ से गुणा करेंगे तो सात अठे होता है छप्पन और जमा में दो हो जाएगा अट्ठावन। ठीक है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे फिफ्टी एट और इसको जोड़ देंगे। ये आ जाएगा छः, छः और एक ये आ जाएगा सात, आठ और एक आ जाएगा नौ और ये आ जाएगा पाँच। तो इस तरीके से तीसरा प्रश्न भी हमने हल कर लिया। अब हम देखते हैं चौथा प्रश्न। छः को हम पाँच से गुणा करेंगे तो आ जाता है छः पंजे तीस, ज़ीरो यहाँ पे और तीन ऊपर। फिर पाँच को छः से गुणा करेंगे फिर से तीस आएगा और जमा में तीन आ जाएगा तैंतीस। पहली लाइन कंप्लीट, तो यहाँ पे अब हम ज़ीरो लगा देंगे। अब नौ को छः से गुणा करेंगे, नौ छः होता है चौवन, तो चौवन का चार तो हम यहाँ लिखेंगे और पाँच हम ऊपर लिखेंगे। फिर दोबारा से नौ छः चौवन जमा में पाँच आ जाएगा फिफ्टी नाइन, तो नाइन यहाँ लिखेंगे और पाँच यहाँ लिखेंगे और इनको जोड़ देंगे। जीरो जमा ज़ीरो होता है ज़ीरो, तीन जमा में चार हो जाएगा सात, तीन जमा में नौ हो जाएगा बारह का दो और हासिल एक, पाँच और एक छः। तो इस तरीके से हमारे चारों प्रश्न हल हो गए। ठीक है, अब हम देखते हैं कि हमें आगे worksheet में क्या दे रखा है। अब आगे देखिए, हमें बता रखा है कि दीपा अंदाज़ा लगा रही है कि यदि वह और उसका पति दोनों मिलकर हर दिन दो सौ रुपये बचा लेते हैं तो एक महीने में कम से कम छः हज़ार रुपये की बचत कर पाएंगे। उसने अपनी कॉपी पर हिसाब किए बिना ही यह अंदाज़ा लगा लिया। जानते हो कैसे? चलो देखते हैं। उसने सोचा कि हम हर एक दिन अगर दो सौ रुपये बचाएं और एक महीने में होते हैं तीस दिन, तो हम लगभग छः हज़ार रुपये बचा लेंगे। कैसे? पहले हम जो ज़ीरो है उनको छोड़ेंगे, आगे सिर्फ दो है और इधर तीन है, तो दो को तीन से गुणा करेंगे आ जाएगा छः, और इसके बाद जितनी ज़ीरो है उसको हम साथ में लिख देंगे। यहाँ पे दो ज़ीरो और यहाँ पे एक ज़ीरो, तो इस तरीके से नंबर बना। यहाँ पे आया था छः और इसके बाद हम तीन ज़ीरो लगा देंगे तो नंबर बन जाएगा छः हज़ार। अब ऐसे ही हमें यहाँ पे कुछ प्रश्न दे रखे हैं और इनको बिना कॉपी के हल करना है। जैसे पहला है पाँच सौ गुणा में चालीस, तो यहाँ पे हम लेंगे पाँच और यहाँ से हम लेंगे चार। पाँच गुणा में चार कितना आ जाएगा बीस, और इसके बाद ज़ीरो कितनी बची है, पाँच सौ में दो ज़ीरो और चालीस में एक ज़ीरो, यानी तीन ज़ीरो इसके सामने हम और लगा देंगे। तो इस तरीके से आंसर आ जाएगा बीस हज़ार। है ना सिंपल तरीका करने का कि सिर्फ जो नंबर हैं जो कि छोटे छोटे हैं उनको गुणा करो और उसके सामने जितने ज़ीरो हैं वो लगा दो। अब जैसे ये तीन सौ है तो इसका हम लिखेंगे तीन और ये पचास है तो इसका हम लिखेंगे पाँच। तीन गुणा में पाँच आ जाएगा पंद्रह, अब इसके बाद हमें ज़ीरो कितनी लगानी है, यहाँ पे दो ज़ीरो और यहाँ पे एक ज़ीरो, तो इसके आगे हम तीन ज़ीरो लगा देंगे। तो इस तरीके से नंबर बना पंद्रह हज़ार। तो पहला और दूसरा हल हो गया। अब हम देखते हैं तीसरा। इसमें पहले में है सात नंबर और दूसरे में है आठ। सात को आठ से गुणा करते हैं तो आता है छप्पन, यानी कि फिफ्टी सिक्स, और इसके बाद यहाँ पे दो ज़ीरो है और यहाँ पे एक ज़ीरो है, तो इसके सामने हम तीन ज़ीरो लगा देंगे। तो इस तरीके से नंबर बना फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, छप्पन हज़ार। अगर हम चौथा देखें तो यहाँ पे है दो सौ, यहाँ का हम ले लेंगे दो, और दूसरे में है नब्बे, तो उसका हम ले लेंगे नौ, तो दो गुणा में नौ आ जाएगा अट्ठारह। अब इसके सामने हम कितनी ज़ीरो लगाएं, यहाँ से दो ज़ीरो और यहाँ से एक ज़ीरो, तो इसके सामने हम तीन ज़ीरो लगा देंगे, तो नंबर बन गया अट्ठारह हज़ार। अब हम देखते हैं पांचवा प्रश्न। पांचवें प्रश्न में देखो यहाँ पे भी एक है और यहाँ पे भी एक है, तो एक गुणा में एक तो एक ही आता है, और उसके सामने दो ज़ीरो यहाँ से लेंगे और एक ज़ीरो यहाँ से लेंगे, तो कुल मिला के यहाँ पे बन जाएंगे तीन ज़ीरो, यानी कि एक हज़ार। अब अगर हम छठा प्रश्न ले लेते हैं तो इसमें यहाँ पे है नौ और यहाँ पे है तीन, तो नौ गुणा में तीन होता है सत्ताईस, यहाँ पे दो ज़ीरो और यहाँ पे एक ज़ीरो, तो कुल मिला के आ जाएंगे तीन ज़ीरो, तो आंसर आ गया सत्ताईस हज़ार। ठीक है, तो ये हमने देखा कि जितने भी क्वेश्चन हैं जिसमें ज़ीरो होते हैं उनको हल करना बहुत आसान हो जाता है। अब आपके पेरेंट्स के लिए यहाँ पे कुछ सजेशन है कि बच्चों को अपने लिए किसी पुराने डिब्बे से गुल्लक बनाने के लिए प्रेरित कीजिए। तो आप, आप भी क्या करेंगे, किसी पुराने डिब्बे से गुल्लक बनाने का प्रयास कीजिए और इसको आप उसकी पिक्चर लेके आप अपने टीचर्स के साथ शेयर कर सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी maths की worksheet. आई होप आपको ये worksheet बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.